हरे कृष्णा। पितरों को समर्पित पंद्रह दिन की अवधि बहुत शुभ मानी जाती है। इन दिनों पितरों की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान, श्राद्ध कर्म, तर्पण आदि की कार्य किए जाते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जिस व्यक्ति पर पितर प्रसन्न हो जाते हैं उसके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती और पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। शास्त्रों के अनुसार पितृपक्ष में सुबह और शाम के समय सुबह और शाम के समय देवी देवताओं की पूजा हो जा होती है और पितरों की पूजा के लिए दोपहर का समय होता है। श्रद्धा के साथ श्राद्ध के कार्य करें, इसलिए ही इसे श्राद्ध कहते हैं। जिस दिन श्राद्ध कार्य करते हैं उस दिन ब्राह्मण को भोजन ज़रूर कराएं, साथ ही दान दक्षिणा दें। श्राद्ध वाले दिन गाय, कुत्ता, कौवा और चींटी को भी भोजन दिया जाता है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार मृत्यु के देवता यमराज श्राद्ध पक्ष यानी पितृपक्ष में इन दी इन जीवों को मुक्त कर देते हैं ताकि वे स्वजनों के घर जाकर तर्पण ग्रहण कर सकें। इसी कारण ये पितर श्राद्ध पक्ष में धरती लोक में निवास करते हैं और इस दौरान वंशजों की ओर से दिए गए पिंडदान, श्राद्ध और तर्पण को ग्रहण कर प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। मान्यता है कि इस समय श्राद्ध और पिंडदान से जीव को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इससे पितृदोष दूर होता है और पितरों को शांति मिलती है, साथ ही घर में सुख शांति आती है। इसके लिए श्राद्ध पक्ष में तर्पण और पिंडदान के साथ गरीब ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है और दान दिया जाता है। तृतीया श्राद्ध परिवार के उन मृतक सदस्यों के लिए किया जाता है जिनकी मृत्यु तृतीया तिथि पर हुई हो। इस दिन शुक्ल पक्ष अथवा कृष्ण पक्ष दोनों ही पक्षों की तृतीया तिथि का श्राद्ध किया जा सकता है। तृतीया श्राद्ध को तीज श्राद्ध के नाम से भी जाना जाता है। पितृपक्ष श्राद्ध पार्वण श्राद्ध होते हैं। इन श्राद्धों को संपन्न करने के लिए कुतुब, रोहिणी और आदि शुभ मुहूर्त माने गए हैं। अपराह्न काल समाप्त होने तक श्राद्ध संबंधी अनुष्ठान संपन्न कर लेने चाहिए। श्राद्ध के अंत में तर्पण किया जाता है। तृतीय श्राद्ध है बीस सितंबर को। कुतुब मुहूर्त ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर चालीस मिनट तक, रोहिण मुहूर्त बारह बजकर चालीस मिनट से एक बजकर सत्ताईस मिनट तक, अपराह्न काल एक बजकर एक बजकर सत्ताईस मिनट से तीन बजकर चौवन मिनट तक। तृतीया तिथि प्रारंभ हो रही है बीस सितंबर बारह बजकर चालीस मिनट से और समाप्त हो रही है बीस सितंबर को नौ बजकर पंद्रह मिनट रात को। पितृपक्ष में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी खरीदारी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, जैसे झाड़ू, सरसों का तेल, नमक। इन तीन चीज़ों की श्राद्ध पक्ष में खरीदारी नहीं की जाती। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही में अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नई नोटिफिकेशंस आए, जो भी नई वीडियोस हम लोग अपलोड करें वो तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, हर हर महादेव, जय माता दी।